ट्रिक्स ऐसे जो हमारे समय की बचत तो करते ही है, साथ में पैसा और वक्त को भी बचाते हैं। आज लेकर आई हूँ ऐसे स्पेशल हैक जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं, क्योंकि काम हम रोज करते हैं, पर कुछ काम ऐसे होते हैं ना जो बहुत ज़्यादा वक्त ले लेते हैं और पैसा भी खर्च हो जाता है। और इन टिप्स को अपनाते हुए आपका एक रुपया भी खर्च बिल्कुल नहीं होगा। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का यूजफुल वीडियो। पहला यूजफुल टिप मेरा लहसुन से जुड़ा हुआ है। सर्दियों का सीजन है, लहसुन की तासीर बहुत ज्यादा गर्म होती है और यहाँ पर हमने दूसरा लिया है अजवाइन। तो लगभग एक चम्मच इतना अजवाइन लिया है, पांच से छह कली मैंने लहसुन का लिया है। दोनों की तासीर बहुत ज्यादा गर्म होती है तो इन्हीं का हमने यूज करना है। हल्का सा हमने इसे रोस्ट कर लेना है। जब इसमें से अच्छी सी महक आने लग जाएगी, हमने गैस को टर्न ऑफ कर देना है। तो हल्का सा कुनकुना यानी ठंडा जैसा होता है वैसे होने देना है, यानी इतना गर्म नहीं होने देना है कि हमें टच करते हुए इससे तकलीफ हो या किसी तरह की जलन वगैरह हो। तो ये हल्का सा ठंडा हो जाए तब आपने क्या करना है, एक कॉटन का कपड़ा लेना है और उसको इसमें ट्रांसफर कर लेना है और एक छोटी सी पोटली बना के रेडी कर लेना है। ये आपकी ठंड में बहुत ज्यादा काम आने वाली है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आपने ये ट्रिक जरूर अपना के देखनी चाहिए, क्योंकि छोटे बच्चे जो होते हैं ना, हम कितना भी केयर कर ले उन्हें सर्दी खांसी जुकाम हो ही जाता है। थोड़ा सा भी अगर हम ध्यान नहीं देते हैं तो उनके हाथ पैर खुले रह जाए या सिर खुला रह जाए तो उन्हें सर्दी खांसी होना आम बात है। तब ये पोटली आपके बहुत ज्यादा काम आएगी। यूज आपने कैसे लेना है ये भी आपको जरूर देखना चाहिए। तो जब छोटा बच्चा सो रहा हो या सोने वाला हो तब आपने क्या करना है, इसके गले में जहाँ खराश हो रही है या खांसी हो रही है या सर्दी की वजह बनती है वहां पर हल्के हल्के से आपने सिकाई करना है। इस तरीके से आपने सिकाई करना है। आप देख सकते हैं बच्चा फिलहाल में सो रहा है, पर जैसे ही मैं इसे सिकाई करने लगी ये उठ गया है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है कि बच्चा उठ जाता है या बच्चा सिकाई नहीं करने दे रहा है, तब आपने क्या करना है, ये पोटली इसके गले के पास कुछ इस तरीके से रख देना है। हल्की हल्की सी महक इसे आती रहेगी, जिससे इसकी सर्दी तो खुलेगी, जितनी खराश वगैरह है ये खत्म हो जाएगी। तो इस पोटली को आप बच्चे के पास में कुछ इस तरीके से रख दीजिए और बच्चे को कंबल वगैरह से कवर कर दीजिए। इस विंटर सीजन इस ट्रिक को जरूर यूज करके दिखिएगा अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, बड़ों के लिए भी ये ट्रिक काम करती है। तो इस तरीके से आपने घरेलू रेमेडी की मदद से बच्चे को ठीक कर सकते हैं। बहुत ही स्पेशल हैक है, जरूर यूज करके देखिएगा। अगला यूजफुल हैक भी आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है। ठंड का सीजन चल रहा है और हर घर में ना जैकेट पहने जाते हैं। आपने देखा होगा कुछ जैकेट इस तरह के होते हैं जिन्हें धोने के बाद में इसमें रिंकल्स आ जाते हैं। अच्छा, इन जैकेट का फैब्रिक भी कुछ इस तरह का होता है कि हम इस पे प्रेस नहीं कर सकते, तो इसे ठीक कैसे करें? अगर आप इसे प्रेस करने के लिए देते हैं या लॉन्ड्री वगैरह में देते हैं तो बहुत ज्यादा चार्जेस पे करते हैं। तो है ना, आज मैं एक ट्रिक आपको बताने वाली हूँ कि जितने भी जैकेट पे ये रिंकल्स है ना, आसानी से आप घर पे ठीक कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ दूसरा जैकेट दिखा रही हूँ, तो इसका एक स्लीव है जिसको मैंने नहीं प्रेस किया है और दूसरा स्लीव है इसको मैंने प्रेस किया है। इसके ऊपर जितने भी रिंकल्स है ना ये रिमूव हो चुके हैं। बहुत ही आसान सा ट्रिक मैं आज आपको बताने वाली हूँ, वीडियो को आप देखते रहिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि ये हैक विंटर सीजन में हर किसी को पता होना चाहिए, क्योंकि इस रिंकल की वजह से हम इसे पार्टी वगैरह में तो बिल्कुल नहीं पहन सकते।
आप जैकेट को ध्यान से देखिएगा, इसमें काफ़ी सारे रिंकल्स है और जो स्लीव मैं आपको दिखा रही हूँ, इसमें भी काफ़ी सारा रिंकल्स है। तो इसको हम प्रेस करेंगे, पर प्रेस करने का जो तरीका है ना, वो थोड़ा सा अलग है और डिफरेंट है। आपने लेना है कॉटन का कपड़ा या इस तरह का कोई हैंकी वगैरह है जो कि कॉटन का है, वही आपने लेना है। दूसरे किसी तरह का आप फैब्रिक लेंगे तो वो चिपक जाएगा। इसके बाद में हल्का सा प्रेस गर्म करना है, जैसे कि नॉर्मल हम करते हैं, और आपने इसको प्रेस करते जाना है। आप देखेंगे इसके जितने भी रिंकल्स वगैरह है ना, वो रिमूव हो जाएँगे। यहाँ पानी डालने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको कुछ और यहाँ पे यूज़ करना है। आप चाहते हैं तो फॉइल पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपको कॉटन कपड़ा यूज़ करके बताया क्योंकि हर घर में कॉटन कपड़ा आसानी से अवेलेबल हो जाता है। और इस तरीके से आप जैकेट वगैरह के जितने भी रिंकल्स हैं अच्छे से रिमूव कर सकते हैं। तो दूसरा स्लीव मैं आपको दिखा रही हूँ, आप दोनों में फ़र्क करके आसानी से बता सकते हैं। जनवरी का मंथ चल रहा है और अभी ना बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही। कहीं कहीं हिस्सों में तो इतना ज़्यादा ठंडा पानी होता है कि हमारे हाथ डालने की बिल्कुल इच्छा नहीं होती। दिन हो, दोपहर हो, शाम हो, बर्तन धोने का अगर कोई बात कहे तो हर कोई मना ही करेगा। आपके पास इस तरह के ग्लव्स है तब तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपके पास ग्लव्स नहीं है या अभी आप कोई पैसा खर्च नहीं करना चाहते हो और बर्तन आपको धोना है, वो भी ठंड के सीज़न में जब बहुत ज़्यादा ठंडा मौसम चल रहा है, तो बर्तन कैसे धोएं? मैं एक ट्रिक आपको बताती हूँ, इसे आप यूज़ करके देखिएगा। तो देखिए हमारे घर में ना इस तरह का पॉलीबैग ज़रूर होता है जो कि सब्जियों के साथ आता है, इसका हम यूज़ नहीं करते हैं। और इस तरह के मिसिंग जुराब भी अक्सर हमारे घर में रहते हैं। तो यहाँ जो ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ, इसके लिए आपने एक रुपया भी खर्च नहीं करना है, बस घर में रखे हुए सामान का आपने सही तरीके से यूज करना है। तो यहाँ पर जो मिसिंग जुराब है उसका हमने यूज किया है और उस पॉलिथीन का यूज किया है जिसे अक्सर हम डस्टबिन में फेंक देते हैं। कुछ इस तरीके से हाथ में पहना लेना है। जुराब हमने इसलिए पहना है, अगर हल्का सा थोड़ा बहुत पानी वगैरह जाता है तो साबुन वगैरह की वजह से हमारे हाथों को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं हो, क्योंकि ठंड के सीजन में हाथ बहुत जल्दी ड्राई हो जाते हैं। आपने एक रबर बैंड लेना है, कुछ इस तरीके से अटका देना है, जिससे ये जो पॉलिथीन है ना फिसलेगी नहीं और ना ही ये खिसकेगी। अच्छे से टाई कर लेना है। इसके बाद में आप चूड़ी को ऊपर इस तरीके से खिसका लीजिए अगर आप कंगन वगैरह पहनते हैं। इसके अंदर से पॉलिथीन लीजिएगा ताकि ये बार बार निकले नहीं, और अच्छे से इस तरीके से दोनों हाथों में पहन लीजिए। इसके बाद में आप बर्तन क्लीन करके देखिए, आपके हाथों में बिल्कुल पानी नहीं लगेगा। हाथों हाथ में आपको करके दिखा रही हूँ। तो जो भी बर्तन लिक्विड आप यूज कर रहे हैं किसी तरह का कोई फर्क नहीं पड़ता है पॉलिथीन के ऊपर। पॉलिथीन की वजह से एक बूंद पानी भी आपकी जुराब को बिल्कुल नहीं लगने वाला है। जुराब हमने इसलिए पहना है क्योंकि पॉलिथीन पे भी जब पानी लगता है ना तो हमारे हाथों में ठंडक आती है। जुराब आप पहनेंगे तो आपको जरा सा भी ठंडक महसूस नहीं होगी, आपको पता तक नहीं चलेगा कि आपने बर्तन क्लीन किए हैं, क्योंकि ठंड के मौसम में बर्तन धोना बिल्कुल भी किसी को पसंद नहीं आता है। स्पेशली रात के टाइम ना तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देते हैं, और अगर हम रात को बर्तन छोड़ दें तो सुबह उठ के और ज़्यादा ठंडा पानी मिलता है, क्योंकि ठंड में बाहर रखा हुआ जो पानी होता है ना वो और ज़्यादा ठंडा हो जाता है, जिसकी वजह से तो बिल्कुल इन बर्तनों को हाथ लगाने का मन ही नहीं करता है। पर आप रात को 12 बजे भी इन बर्तनों को आप क्लीन कर सकते हैं बिना किसी झंझट के, क्योंकि पॉलीथीन वाला ट्रे सच में काम करता है। और मैं भी आपको पॉलीथीन निकाल के भी बताऊंगी, मेरे हाथ बिल्कुल ड्राई रहे एक बूंद पानी इसके अंदर नहीं गया है। ये पॉलीथीन है तो बार बार आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इस पॉलीथीन को आपने कैसे सुखाना है ये भी मैं आपको बताऊँगी। हाथों हाथ ही मैंने किचन सिंक को भी इस तरीके से क्लीन कर लिया है। आप चाहते हैं तो किचन डस्टर को भी क्लीन कर सकते हैं। इसका मतलब साफ है कि पानी से जुड़ा हुआ हर काम आप इस पॉलीथीन को वेयर करके कर सकते हैं। तो देखिए मैंने अच्छे से यहाँ पे किचन सिंक को भी क्लीन कर लिया है और अभी भी मेरा पॉलीथीन हाथों से बाहर नहीं आया है क्योंकि हमने रबड़ का यूज़ किया है। तो आप रबड़ का यूज़ ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर मैंने बर्तन धुल लिए हैं, उसके बाद में ये जो रबड़ है इसको मैं निकाल रही हूँ। बहुत आसानी से ये भी बाहर आ जाते हैं। और ये देखिए पॉलीथीन निकाल के भी मैं आपको दिखा रही हूँ, यहाँ पर सिर्फ पॉलीथीन ही गीला है। जुराब बिल्कुल वैसा का वैसा ही है जैसे कि मैंने इसको पहना था, बिल्कुल ही सूखा जुराब बाहर निकला है क्योंकि पॉलीथीन में किसी तरह का कोई छेद नहीं था। तो इस तरीके से ना आप बेकार पड़ी पॉलीथीन का यूज़ कर सकते हैं। और देखिए जुराब की वजह से आपके हाथों को ज़रा सा भी पानी नहीं लगेगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि विंटर सीजन में क्या होता है ना, जितना हम पानी हाथ लगाते हैं उतने हमारे हाथ ड्राई होते जाते हैं, बहुत ज़्यादा शुष्क हो जाते हैं। अगर क्रीम वगैरह कुछ लगा रखा है, लोशन वगैरह, तो वो भी पानी में निकल जाता है। बर्तन धोने का काम है जो कि रुकता नहीं है। तो आप इस तरीके से बचे हुए मिसिंग जुराब और पॉलीथीन रबड़ की मदद से अपने काम चला सकते हैं। और इस विंटर सीजन में आप किसी भी टाइम बर्तन धोइए, आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी। देख लेते हैं आज का अगला यूजफुल हैक। आप भी मसालों के लिए मसाला दानी यूज़ करते हैं तो आपने देखा होगा जब मसाले ख़त्म हो जाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, इस पूरे डिब्बे को ही क्लीन करते हैं। रीज़न भी होता है क्योंकि मसाला जब हम बार बार निकालते हैं ना, थोड़ा बहुत मसाला ना इसके बेस में लग जाता है, तो हम क्या करते हैं पूरा का पूरा ही मसाला दानी क्लीन कर लेते हैं। ये बार बार करना एक टाइम वेस्टिंग काम है क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके ना टिश्यू पेपर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप न्यूज़पेपर यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो एक बेस पे आप टिश्यू पेपर लगा लेंगे तो आप देखेंगे जितना भी मसाला वगैरह है ना वो टिश्यू पेपर के ऊपर ही आएगा। और बार बार आपको जब भी आप इस मसालेदानी को रिफिल करते हैं तो पूरे डब्बे को क्लीन करने की दिक्कत नहीं आएगी। इस ट्रिक का आप यूज़ कर सकते हैं मसाला वगैरह, या अगर आप कोई भी चीज़ रख रहे हो उसके लिए भी आप टिश्यू पेपर का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि tissue paper use and throw होता है तो इसमें एक भी रुपया आपका खर्च नहीं होगा क्योंकि बहुत कम खर्च में टिश्यू पेपर आता है। अगला यूजफुल हैक भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। इस तरह का क्लोथ क्लिप ना हर घर में होता है, तो हम आज है ना इस क्लोथ क्लिप का यूज़ करेंगे। मेरे पास है डबल टेप, तो डबल टेप से मैं इसे यहाँ पर पीछे की तरफ कुछ इस तरीके से लगा दूंगी। वन साइड हमने इस पर लगाना है और इसके बाद में आप इसे किसी भी वॉल पर लगा सकते हैं। अगर टाइल्स वगैरह की वॉल्स है ना तो उस पर बहुत अच्छे से चिपक जाता है। इस क्लॉथ क्लिप पर आप किचन टॉवेल को हैंग कर सकते हैं, वॉशरूम में इसका यूज़ कर सकते हैं। पॉलीथीन वगैरह अगर आपको इस तरीके से सुखाना है तो आप इसे भी यहाँ पर सुखा सकते हैं। हैंड ग्लव्स आप सुखा सकते हैं। छोटा सा ट्रिक है, ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। आपकी बहुत सारी छोटी मोटी चीज़ें इसमें आप हैंग कर सकते हैं। आज की इस फुल टिप आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ट्रिक पसंद आता है स्पेशली जैकेट वाला तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरह की प्रॉब्लम हर घर में होती है और इस समस्याओं का समाधान हमें ज़रूर पता होना चाहिए कि बिना पैसे खर्च करे हम इन्हें ठीक कैसे कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगली ऐसी यूजफुल वीडियो में जो आपके घर और किचन की लाइफ को आसान बनाए। चैनल पर आप पहली बार आते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।